Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं नीट रूट्स। और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे आप आईपीएस आईडीएस को सर्च कर सकते हैं। तो जैसे कि हमने पिछली वीडियो में देखा कि कैसे आप डीएनएस एनालिसिस के अंदर जो भी तीन वीडियोस है उसको यूज कर सकते हैं। इसी तरह से आज हम देखने वाले हैं ये जो आईडीएस आईपीएस आइडेंटिफिकेशन के टूल हैं LBD और WAF इनको कैसे आप यूज कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको आईडीएस आईपीएस की कंसेप्ट क्लियर होना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसको समझने के लिए हम मूव करते हैं अपने कैनवा के ऊपर। सो गाइस, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आईडीएस का फुल फॉर्म होता है इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम। इसी तरह से आईपीएस का फुल फॉर्म होता है इंट्रूजन प्रिवेंशन सिस्टम। तो इनका काम क्या होता है कि जो आईडीएस होती है वो किसी भी मालवेयर को डिटेक्ट करती है आपके कंप्यूटर में आने के बाद, और इसी तरह से जो आईपीएस है वो उस मालवेयर को डिलीट करती है। अब इसको समझने के लिए हम सिंपली जो नॉर्मल लाइफ में हमारे साथ होता है उस एग्जाम्पल को लेते हैं। जैसे कि मान लो अगर आप कोई मोड ऐप या फिर कोई वायरस आपके डिवाइस के अंदर या फिर आपके लैपटॉप कंप्यूटर के अंदर मिस्टेक से भी आ जाता है तो आपका कंप्यूटर वहाँ पर शो कर देता है, आपका जो एंटीवायरस है वो शो कर देता है कि वायरस डिटेक्टेड, यहाँ पर आपका ये जो ऐप है आपने यहाँ पर डाला या फिर फाइल है उसके अंदर वायरस है या फिर कोई स्पाइंग स्क्रिप्ट है। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम। और उसके बाद जब आपके एंटीवायरस उसको रिमूव करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, इंट्रूजन प्रिवेंशन सिस्टम। जैसे कि अगर आपके कंप्यूटर के अंदर कोई वायरस आ गया तो उसको हम कैसे रिमूव कर सकते हैं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसको अब हम प्रैक्टिकली देख लेते हैं। यहाँ पर आपको simply Windows plus R press करना है और उसके बाद यहाँ पर सर्च के अंदर आपको सर्च करना है एम आर टी, उसके बाद आपको इंटर कर देना है और ये जैसे ही ओपन होगा यहाँ पर आपको यस क्लिक कर देना है और क्लिक होने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है। और इधर आपके पास तीन ऑप्शन है, अगर आप फुल स्कैन करना चाहते हैं तो फुल स्कैन कर सकते हैं, अगर आप क्विक स्कैन करना चाहते हैं तो क्विक स्कैन कर सकते हैं। तो हम इसको क्या करेंगे, क्विक स्कैन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक करना है और उसके बाद ये स्कैनिंग स्टार्ट हो जाएगा। तो इससे क्या होता है, अगर आपके डिवाइस के अंदर कोई भी मालवेयर या फिर वायरस है तो वो इस चीज़ को डिलीट कर देता है, जिसको हम आईपीएस बोलते हैं। इसी तरह से ये सभी चीज़ें वर्क करती हैं। और अब हम जान लेते हैं कि आखिर इन सभी चीज़ों का हमारे जो Kali Linux पर टूल है LBD, उससे क्या रिलेशन है। तो इसके लिए मैं इसको कट कर देता हूँ और फिर हम मूव करते हैं अपने काली मशीन के ऊपर। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं आईडीएस आईपीएस आइडेंटिफिकेशन के अंदर जो LBD टूल है इसका मेन फुल फॉर्म क्या होता है कि लोड बैलेंसिंग डिटेक्शन। तो लोड बैलेंसिंग क्या होता है, लोड बैलेंसिंग एक तरह का सिस्टम है। जैसे कि मान लो अगर आप वेबसाइट डेवलपर हैं तो आपको इसके बारे में पता होगा, बट अगर आप नहीं हैं तो भी मैं आपको बता देता हूँ। लोड बैलेंसिंग का काम क्या होता है कि जैसे कि कोई वेबसाइट है तो उसके अंदर क्या होता है कि अगर एक ही टाइम पर ज़्यादा ट्रैफिक आ जाए तो उस ट्रैफिक की वजह से वेबसाइट का सर्वर क्रैश ना हो जाए, उसको मैनेज करने के लिए लोड बैलेंसिंग का यूज किया जाता है। अब इसको हम कैसे समझते हैं, जैसे मान लो आपको कोई शॉपिंग या फिर कोई मेडिसिन का वेबसाइट है तो वहाँ पर आपके वेबसाइट के अंदर एक ही टाइम पर मास कस्टमर आ जाते हैं।
और फिर वहाँ पर एक ही टाइम पर बहुत सारे आपको ऑर्डर मिलने लगते हैं। तो उससे क्या होता है कि आपके वेबसाइट के अंदर एक स्पेसिफिक नंबर तक ही कस्टमर एक टाइम पर परचेस कर सकते हैं और अगर उससे ज़्यादा कस्टमर आ गए हैं क्या होता है कि वेबसाइट क्रैश हो जाती है। तो उसी को मैनेज करने के लिए लोड बैलेंसिंग का यूज किया जाता है। तो इस कंसेप्ट को हम यहाँ पर क्यों समझ रहे हैं, क्योंकि लोड बैलेंसिंग को हमें penetration testing के टाइम पर चेक करना बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि अगर आप penetration testing कर रहे हैं तो आपको बेसिक टू एडवांस तक उस चीज़ के बारे में सब कुछ पता होना चाहिए, इसीलिए हम लोड बैलेंसिंग को भी चेक करते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, सिंपली एप्लीकेशन में जाएंगे और यहाँ पर आपको आईडीएस आईपीएस आइडेंटिफिकेशन के अंदर LBD टूल के ऊपर चले जाना है। तो इसके बाद यहाँ पर क्या करना है, आपको सिंपली इसको क्लिक करना है। उसके बाद ये आपके टर्मिनल में ओपन हो जाएगा और फिर यहाँ से मैं इसको मैक्सिमाइज कर देता हूँ। तो यहाँ पर जैसे कि अगर आप मेरे पिछली वीडियोस देख रहे हैं तो आपको पता ही होगा कि कैसे सारे टूल्स को यूज करते हैं। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, सिंपली LBD और उसके बाद हाइफन एच डालकर चेक कर लेंगे कि इस टूल को कैसे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं, आपको यहाँ पर क्या करना है, सिंपली LBD डालना है और उसके बाद जो भी आपका टारगेट वेबसाइट है उसका लिंक पेस्ट कर देना है। और फिर उसके बाद आप यहाँ पर अपने हिसाब से ये कोई भी ऑप्शन चूज कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप यहाँ पर हाइफन ए लेते हैं तो ये R R S I G, N S E C और N S E C three को सर्च करता है। इसी तरह से अगर आप हाइफन टी लेते हैं तो ये इनेबल करता है T C P I P mode को। तो इसको अब हम प्रैक्टिकली जान लेते हैं कि कैसे आखिर इसको परफॉर्म करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर सिंपली एक वेबसाइट चूज कर लेते हैं जिस पर हम अटैक कर सकें। तो इसके लिए मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ LBD और फिर टेस्ला डॉट कॉम और फिर इसको हम इंटर कर देते हैं। तो इसमें टाइम लग सकता है, बट कोई ना, आप अगर ये सब कर रहे हैं तो आपको पता ही होगा कि इन्फॉर्मेशन गैदरिंग ही है जिसके अंदर आपको बहुत टाइम लगता है। लेकिन अगर आप इसको अच्छे से परफॉर्म कर लेते हैं तो आपका 40% हैकिंग कंप्लीट हो जाता है। So let's wait. So guys यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास लोड बैलेंसिंग के एड्रेसेस आ चुके हैं। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं टेस्ला डॉट कॉम एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टेस्ला डॉट कॉम पाँच डी एन एस को लोड बैलेंसिंग के लिए यूज करती है। तो इसी तरह से आप किसी भी वेबसाइट के अंदर जाकर डीएनएस लोड बैलेंसिंग को चेक कर सकते हैं इस टूल की मदद से। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख रहे हैं हमारे पास डीएनएस लोड बैलेंसिंग का जो भी हमारे पास डिटेल है वो आ चुका है। इसी तरह से अब ये HTTP लोड बैलेंसिंग को चेक कर रहा है। सो गाइस इसको अब हम कट कर देते हैं क्योंकि अगर इससे आगे मैं दिखाऊंगा तो ये यूट्यूब के लिए इलीगल होगा। तो इसको मैं सिंपली यहाँ से कट कर देता हूँ और फिर हम आ जाते हैं यहाँ एप्लीकेशन के अंदर और फिर आईडीएस आईपीएस आइडेंटिफिकेशन के अंदर आप जैसे कि देख सकते हैं हमने LBD टूल का यूज करना सीख लिया है। इसी तरह से जो नेक्स्ट टूल है WAF उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखने वाले हैं और उसको प्रैक्टिकली करने वाले हैं। तो इसको हम यहाँ पर क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इसके लिए भी आपका फायरवॉल कंसेप्ट क्लियर होना जरूरी है, जो कि मैं आपको अगले वीडियो के अंदर क्लियर करवा दूंगा और उसके बाद वहां पर हम इस टूल को प्रैक्टिकली यूज करना भी सीखेंगे। So till then stay safe, stay secure, thank you.